राम राम भाई लोग तो यार आज आप लोग फिर से खेलने वाले scary baby babysitter horror gamer भाई लोग करके। तो सबसे पहले आप लोग को इस गेम की स्टोरी समझा दो भाई लोग करके। तो बेसिक से इस गेम में होता है क्या कि एक हस्बैंड वाइफ रहते हैं, तो उन लोग के पास बच्चा नहीं रहता, तो वो हॉस्पिटल से बच्चे को अडॉप्ट करके लाते हैं भाई लोग करके। लेकिन कुछ दिनों तक उसको रखने के बाद पता चलता है उसकी अजीब सी हरकतें देख के कि उसके अंदर शैतानी शक्तियाँ हैं। तो जैसा कि आप लोगों ने फर्स्ट एपिसोड में देखा था, अपन लोग ने भाई लोग करके इसमें थ्री नाइट कंप्लीट करी थी भाई लोग करके, मतलब पहले नाइट थी फिर स्किप आया।
I have to hide before baby came.
तो जैसे अपन लोगों ने थ्री से फोर नाइट उसमें थी, तीन से चार नाइट थी, जैसे अपन लोग ने उनको कंप्लीट करा तो फिर उसमें कंफर्म हो गया था कि बच्चे के पास अजीब सी हरकत है। तो अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हो वो हवा में उड़ रहा है, कहीं ऐसा कर रहा है, कहीं वैसा कर रहा है। फिर एपिसोड टू में आप लोग ने देखा, हम लोग ने इसमें स्केप करने का ट्राई किया था, मतलब बढ़कर देखो Husband की हस्बैंड की एंट्री तो वहीं से चली गई थी, मतलब जब अपन लोग बच्चे को अडॉप्ट करके लाए थे इस स्टोरी में बढ़कर के हस्बैंड वाइफ, तो भाई husband चला गया था जॉब पे, तो भाई वो जब से आया नहीं, मतलब भाई सिर्फ अभी मदर फंस गई घर के अंदर बढ़कर के समझना, मतलब उसी के घर में वो खुद फंस चुकी है, क्योंकि इस बच्चे के पास अजीब सी शैतानी मतलब शक्तियाँ हैं, आप लोग बोल सकते हो।
I need to find Perky. He must be inside that box I better go and find it.
तो भड़ करके अब इसको यहाँ से निकलना है। तो आप लोग को पता भड़ करके हम लोग ने फर्स्ट एपिसोड में फोर नाइट कंप्लीट करी और सेकंड एपिसोड में अपन लोग ने स्केप को आधा कंप्लीट कर लिया था, और ये मेरे हिसाब से लास्ट एपिसोड होने वाला है, यहाँ से अपन लोग आज स्केप कर लेंगे भड़ करके। तो चलो देखते हैं क्या होता है। तो फाइनली भड़ करके यहाँ पे अपन लोग को बेबी को चेक करना है पहले। तो भाई ये मतलब देखो गायब होते जा रहा है भाई, मतलब इसके पास अजीब सी शक्तियाँ, इसको अपन लोग पकड़ नहीं पा रहा है, तो इससे बचना पड़ेगा वरना अपन लोग को मार देगा भड़ करके समझना। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो इसके पास कैसेट है, अब इस कैसेट को अपन लोग को कैसे भी करके इसको छुड़ाना है। तो यहाँ पे देख सकते हो बड़े करके मदर वो बजाने लगती है बड़े करके, यहाँ पे देख सकते हो बड़े करके। तो जैसे ही उसको बजाने लगती है तो वहाँ क्या वो मतलब मोहित टाइप का हो जाता है, खेलने लगता है, तो इससे वो कैसेट छोड़ देता है। अब जिस कैसेट को अपन लोग उसमें डालेंगे ना भाई लोग करके, जिससे गाना बजता है जो ओल्ड ज़माने का रहता है, उसका नाम तो मेरे को पता नहीं, अभी आप लोग को भी दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखो, तो इससे पहले बहुत गाना बजते थे आप लोग को पता है। तो इसके अंदर एक मतलब की मिलेगी अपन लोग को, जो कि लास्ट की होने वाली इस गेट की, शायद अपन लोग यहीं से स्किप कर लेंगे। ये देखो बड़े करके ये रही ब्लू की, तो ये लास्ट की है, अपन लोग को इसी को इस, इसी को फाइंड करना था। तो चलो फाइनली इसको फाइंड कर लिया। तो अपन लोग को लॉक को ओपन करना है। फाइनली अपन लोग ने बड़े करके ऑलरेडी दो लॉक ओपन कर दिए, लास्ट लॉक है। तो फाइनली अपन लोग ने तीनों के तीनों लॉक ओपन कर दिए और स्किप कर लिया I think. चलो चलते हैं भाई करके, फाइनली काफ़ी टाइम बाद स्किप हुआ है। तो चलो भाई, अबे भूतनी वाला भी स्किप नहीं हुआ भाई साहब, फाइंड the अबे भाई ये तो मेन गेट नहीं है भाई, मेन गेट तो कोई और ही है भाई साहब। चलो कोई ना, तो चलो भाई करके सभी संभालना पड़ेगा। What is the place, भाई मदर भी नहीं समझ रही है कौन सी प्लेस है, मतलब उसका जो घर था वो ऐसा था ही नहीं भाई करके, उसका कहने का मतलब है।
What is this place? I think baby is not here so I better go and find the way out.
तो भाई मतलब ये बेबी ने अपने हिसाब से घर बना दिया हॉरर, मतलब आप लोग बोल सकते हो ना भाई करके, यहाँ पे भूल भुलैया टाइप की बना दी, मतलब उसका घर वहीं से ख़त्म हो जा रहा था। तो आप लोग को भी पता है उसका घर वहीं से ख़त्म हो जाता, मतलब वहीं उसका मेन गेट था, बट ये अलग से एक गेट आ गया जो कि समझ में नहीं आ रहा उसको भी, ठीक है। तो चलो भाई अभी अपन लोग को स्किप करना है यहाँ से भी, फाइंड the का वाई आउट। तो अपन लोग को यहाँ पे सबसे पहले अपन लोग एक गेट देखना है, मेन गेट शायद वो ही है, ठीक है।
तो चलो सबसे पहले अपन लोग लास्ट वाला गेट देख लेते भाई ठंड के कारण बोलते तक नहीं बन रहा है, आप लोग बिलीव नहीं करोगे भाई। और आपको तो पता है मैं गाँव में रहता हूँ ना, तो बड़ करके इसमें वॉइस ओवर हमेशा छत पे करता हूँ, नाइट में करता हूँ। तो भाई ठंड बहुत ज़्यादा लग रही है कसम से, बड़ करके ऊपर से मुँह में छाला है ना तो बोलते नहीं बन रहा है। तो देखो ये देखो लास्ट गेट, इसको ये लास्ट गेट है, मतलब ये जो लिफ्ट है ना लास्ट है, यहाँ से स्केप हो जाएगा बड़ करके। लेकिन इसका, इसका कुछ ख़राब हो गया भाई, यहाँ पे देख सकते हो is not working बड़ करके।
Elevator is not working. Looks like the main power is down.
अभी अपन लोग को इसको सुधारना पड़ेगा बड़ करके। चलो सबसे पहले अपन लोग को इसको सुधारना पड़ेगा। तो भाई एलिवेटर ख़राब हो गया बड़ करके, अपन लोग को इसको सुधारना पड़ेगा। तो सबसे पहले पावर रूम में जाना है और इसकी पावर सही से आ नहीं रही, तो चलो इसको चेक करते हैं। इसमें से तो धुआँ निकल रहा है, अभी अपन लोग को देखना पड़ेगा इसमें आखिरकार हुआ क्या।
It's locked.
तो अपन लोग को सबसे पहले टूल Kit को फाइंड करना है, जिसमें भड़ करके उसमें मतलब क्या बोल सकते हो भड़ करके मैकेनिक का सामान रहता है ना भड़ करके, जिससे अपन लोग भाई इसको सुधार सकते हैं।
Find tool kit to open this box.
तो चलो भाई सबसे पहले अपन लोग को टूल किट को फाइंड करना भड़ करके, क्योंकि भाई वो पूरा बिगड़ गया, उसमें भड़ करके आग टाइप की लग गई लगता है भड़ करके धुआँ निकल रहा था। तो अपन लोग को उसको सुधार के जल्दी से यहाँ से निकलना है भड़ करके, वैसे भी काफ़ी ज़्यादा लेट हो गए। तो देखो ये जो गेट है ना इसका मेन गेट था भड़ करके, और आपको पता हो फर्स्ट एपिसोड अगर आप लोग ने देखा हो तो अपन लोग ने यहीं से एंट्री करी थी, जब भाई मतलब फादर हस्बैंड हस्बैंड वाइफ जो मतलब बच्चे को अडॉप्ट करके लाए थे। बट यहाँ से जो मतलब बच्चे में शैतानी शक्ति है ना, तो उसने भूल भुलैया टाइप की बना दी। तो चलो भाई अभी सबसे पहले अपन लोग को क्या करना है, the power room के लिए अपन लोग को टूल किट फाइंड करके लेके जाना है पावर रूम में। चलो जल्दी से टूल किट फाइंड करते हैं, टैप टू प्रेस, चलो प्रेस कर देते हैं सबसे पहले, और जल्दी जल्दी अपन लोग टूल किट उठाते। भाई यहाँ पे देखो मदर छिपी हुई है क्योंकि ये आ चुका है, इससे बचना है। अगर ये देख लेता है वर्कर का समझना अपन लोग को, तो अपन लोग का वहीं खेल खत्म कर देगा, क्योंकि जैसा कि मैं बोल रहा हूँ इसके पास शैतानी सकते हैं।
I better go and take tool kit before it's too late.
तो I better go and take tool take tool kit वाला करके, तो जल्दी से बिफोर बेबी काम, तो जल्दी से अपन लोग को टूल किट लेके जाना है जल्दी जल्दी। भाई ठंड के कारण ना कुछ का कुछ निकल रहा है मुझे, सच बता रहा हूँ बिलीव मी। तो चलो भाई जल्दी से टूल किट उठाओ और यहाँ से निकलते जल्दी जल्दी जल्दी। तो चलो इस वाले गेट को खोलो। अब भाई अपन लोग को जल्दी से स्किप करना है, जैसा कि मैंने बोला था थर्ड एपिसोड में अपन लोग गेम को कंप्लीट कर देंगे। I think इस गेम को अपन लोग इस एपिसोड में कंप्लीट कर देंगे। तो चलो भाई जल्दी से चलते टूल किट लेकर वाले करके बिना टाइम वेस्ट किए, और अपन लोग को लिफ्ट को भी सुधारना है। ये क्या होता है, हरा हरा सा बम सा गिरता है, मेरे को तो समझ में नहीं आता। तो चलो भाई जल्दी से अपन लोग यहाँ पे आ गए, मेरे को पावर रूम में जाना है और फटाक से वाले करके यहाँ पे अपन लोग को पावर रूम को सही करना है। तो अपन लोग ने टूल किट मतलब ओपन कर लिया और यहाँ पे अपन लोग ने पेचकस को उठा लिया। अपन लोग फटाक से वाले करके इससे भाई जो भी नट बोल्ट है इसको मतलब जल्दी से सही कर देते। तो चलो भाई फाइनली वाले करके यहाँ से धुआँ निकल रहा है। अब भूतनी वाला ये क्या निकला भाई, ब्लैक ब्लैक सा चमगादड़, ठीक है चलो कोई ना।
What was that?
अरे यार what was that, I am so scared.
I am so scared.
अच्छा डर गई थी वो।
Looks like some parts are missing from the power box.
ओ look like some, अबे यार part missing from the power box I sold को एंड।
I should go and find that parts.
अबे भूतनी वाला ये क्या सीन है भाई, मतलब भाई अब यहाँ पे जो मतलब पावर बॉक्स है उसके आइटम ही में से मतलब उसके पार्ट ही मिसिंग है भाई। ये दिमाग का दही कर रहा है। ये बेबी भी कहाँ से भाई टपक गया, बच्चा हुआ इसने देखा नहीं लगता है भाई, ये डर गई शायद बड़ा करके। बट भाई ये क्या है, mother not again don't want to go बैक होम भाई फिर से होम जाना पड़ेगा, कसम से भाई दिमाग ख़राब हो रहा है, ठंड में वैसे ही मेरी हालत ख़राब है।
Not again. I don't want to go back home.
भाई यहाँ पे मेरे को लग रहा था यहाँ से स्केप हो जाएगा, बट इसके पार्ट मिसिंग है। तो चलो भाई जल्दी जल्दी इसके अपन लोग पार्ट कलेक्ट करते हैं भड़कर मतलब जो पावर क्या बोलते हैं आप लोग बोल सकते हो इसको, जो पावर रूम का है ना वो बटन चालू करने का रहता है भड़कर पावर रूम का, वहीं से अपन लोग को उसको सुधारना है जल्दी से। तो चलो भड़कर अभी अपन लोग को फिर से होम में आना पड़ेगा और जल्दी जल्दी सारा आइटम को देखना पड़ेगा, क्योंकि भाई इसमें कुछ आइटम मिसिंग है। तो चलो सबसे पहले अपन लोग को फिर से पियानो बजाना पड़ेगा, क्योंकि इसी के पास वो सारे आइटम है। अगर आप लोग ने अभी देखा हो तो बिल्कुल जब अपन लोग ने फड़क करके उसको सुधार रहे थे तो वहीं से बेबी निकला था, मतलब इसी ने सारे आइटम वहाँ से चुरा लिए थे। तो चलो पियानो, इसका एक इलाज है, पियानो जैसे अपन लोग ये बजाते ना तो ये बस में हो जाता है, मतलब भड़क कर ये कुछ नहीं करता। तो चलो भाई फाइनली अपन लोग को मतलब जो आइटम चाहिए थे वो मिल चुके, मतलब भड़क जो उसमें मिसिंग थे ना भड़क बोर्ड में जिससे भाई पावर ऑन होता, तो वो उसके आइटम अपन लोग को मिल गए। जल्दी से इसको उठाते बिना टाइम वेस्ट के। तो चलो फाइनली उसको उठा लिया, अभी अपन लोग जल्दी से चलते। तो चलो फाइनली अपन लोग गेट के साइड आ गए। अभी मेरे को फटाफट यहाँ से निकलना है। एक सेकंड, ये कौन सा भाई साहब, ये कौन सा भूत आ गया भाई अब अब भाई शायद इसी ने तो, ये तो नहीं था भाई जो बेबी बना था मेरे हिसाब से। I think भाई ये ओरिजिनल भूत है जो बेबी बना था भाई। जल्दी से निकलते क्योंकि शायद ऐसे अपन लोग को देखा नहीं। तो गो टू पावर रूम, तो जल्दी से पावर रूम में चलते और पावर रूम का जल्दी से सही करते पावर रूम को और पावर ऑन करते और यहाँ से निकलते भाई। वैसे भी काफ़ी ज़्यादा लेट हो गए अपन लोग वर्क करके। तो चलो जल्दी से अपन लोग पावर रूम में आ गए और जो भी आइटम मिसिंग था इसको मैं टच अटैच कर देता हूँ और फाइनली लिफ्ट खुल गई। तो चलो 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 जल्दी से यहाँ से निकलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो चलो भाई फाइनली यार अपन लोग ने लिफ्ट में एंट्री ले ली भड़क करके। अभी ले ही नहीं है भाई, मेरे को लिफ्ट में एंट्री लेनी पड़ेगी। जल्दी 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 जल्दी, तो चलो चलो भाई, जिससे पहले वो भूत आ जाए अपन लोग को जल्दी से निकलना है। तो चलो भाई फाइनली यार अपन लोग ने इस गेम में स्केप कर लिया। तो भाई आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार भड़क करके। और इस गेम को अपन लोग ने फुल कंप्लीट भी कर लिया। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में यार भड़क करके न्यू हॉरर गेम के साथ भड़क करके। तो सबसे पहले बता दूँ यहाँ पे गेम कंप्लीट हो गया। अगर आपको लगे कि नहीं यहाँ पे गेम कंप्लीट नहीं होता है, यहाँ से कुछ और आगे स्टोरी रहती, तो ऐसा नहीं था। अभी मैं देख भी लेता हूँ भड़क करके, ये देखो मैं नेक्स्ट करता हूँ ना तो गेम फिर से स्टार्ट हो जाता है भड़क करके। यहाँ पे आप लोग देखना भड़क करके, मैं जैसे ही नेक्स्ट पे दबाता हूँ तो ये देखो गेम फिर से वहीं से स्टार्ट हो चुका है भड़क करके। और यहाँ पे देखो इसने बोल दिया thank you और गेम कंप्लीट हो चुका है। अब मैं जैसे ही नेक्स्ट करता हूँ भड़क करके, यहाँ पे देखो मैं जैसे ही नेक्स्ट पे टैप करता हूँ तो गेम फिर से रिस्टार्ट हो जाता है। तो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार भाई लोग।